The government was baffled. Baffle होना मतलब चकरा जाना, चौंक जाना। सरकार बड़ी चौंक गई, चकरा गई, ये क्या हो रहा है? सरकार असहाय थी और अब वो चौंक भी गई, चकरा गई। The prosecutor requested the जज to postpone the trial. Prosecutor मतलब क्या होता है? वकील, सरकारी वकील। अभियोजन का जो वकील होता है, सरकारी वकील, उसने जज महोदय से अनुरोध किया कि महोदय, इस भीड़ को देखते हुए आपसे अनुरोध है कि ये जो कोर्ट में जो केस चल रहा है, मुकदमा चल रहा है, उसे स्थगित कर दो। टू पोस्टपोन मतलब स्थगित करना, टू पोस्टपोन मतलब स्थगित करना, और टू एडवांस मतलब क्या होता है? पहले कर देना। My journey to Bombay has been advanced by two days, मतलब बॉम्बे की जो यात्रा थी जिस तारीख की तय थी उससे दो दिन पहले अब मैं जा रहा हूं। And my journey to Bombay has been postponed by two days, मतलब दो दिन बाद, दो दिन के लिए स्थगित हो गए। तो पोस्टपोन का उल्टा होता है एडवांस होना, पूर्व कर लेना, पहले कर देना। So here what happens is, अब सरकार चकरा गई ये घटनाक्रम को देखकर। इतनी चकरा गई कि जो सरकारी वकील था, सरकारी अभियोजन था, प्रोसिक्यूटर मतलब सरकारी वकील, टू प्रोसिक्यूट मतलब आरोप लगाना, केस करना। तो सरकार की ओर से जो केस करते हैं वकील, वो प्रोसिक्यूटर कहलाते हैं, जो सरकार की ओर के वकालत करते हैं। उन्होंने न्यायाधीश को प्रार्थना कर दी कि महोदय ये इस केस को स्थगित करो, ट्रायल को स्थगित करो, इतनी भीड़ आ गई है। Apparently the authorities wish to consult their superiors. Actually ऐसा लगता है, ये साफ महसूस हो गया कि स्थगन मांग कर, अपेरेंटली मतलब ये स्पष्ट था जो दिखाई दे रहा था कि ये जो स्थगन मांग रहे थे, पोस्टपोनमेंट मांग रहे थे, वो शायद ये लोग अपने ऊपर के अधिकारियों से कंसल्ट करने के लिए समय चाह रहे थे एक्चुअली, कि क्या करें, उनको समझ में नहीं आ रहा था, क्या बोलें क्या करें। तो इनको कुछ समझ में नहीं आ रहा था, असहज हो गए थे, चकरा गए थे, बैफल्ड हो गए थे। तो समय चाहिए था ताकि सरकार के उच्च अधिकारियों से बात करके आगे का रास्ता निकालें कि आगे क्या करना है। इसने तो पूरी अवहेलना कर दी हमारे आदेश की। गांधी ने तो अवहेलना की ही, कोर्ट ने उनको आदेश दिया कोर्ट आओ। पर ये हजारों जो किसान आ गए हैं बड़ी संख्या में, इन्होंने जो अवहेलना की है, भीड़ लगा दी, इसका क्या होगा? और यदि कुछ कार्रवाई नहीं करेंगे तो ऐसी भीड़ दिनों दिन बढ़ती जाएगी, अर्थात अंग्रेजी सत्ता को दिनों दिन चुनौती बढ़ती जाएगी। ये डर था अंग्रेजों को। तो अंग्रेजों ने कहा, वकील ने जज को कहा कि जज महोदय कुछ दिन स्थगित कर दीजिए।
एक्चुअली इसके पीछे इरादा क्या था? उनका इरादा था कुछ समय मिलना। They wanted some time so that they can consult their authorities, right? Gandhi protested against the delay. Delay माने विलंब। टू प्रोटेस्ट करना मतलब विरोध करना। गांधी ने इस केस के मामले में किसी भी तरह के स्थगन का विरोध किया। उनको पता था कि स्थगन करने से मामला थोड़ा सा बदल जाएगा, भीड़ चली जाएगी तो भीड़ का दबाव भी नहीं रहेगा अंग्रेजों पर, और अंग्रेज कुछ भी करने को फिर फिर से अपनी शक्ति दिखाने लगेंगे। और भीड़ बार बार आती भी नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं था। उस समय तो गांधी के कहने पर जितनी बार भीड़ उन्होंने चाही उतनी बार भीड़ आई, ना बुलाने पर भीड़ आती थी, जैसा यहां हुआ चंपारण में। तो Gandhi protested against the delay. To protest मतलब विरोध करना, डिले माने विलंब। He read a statement pleading guilty. ये देखिए, ये बहुत महत्वपूर्ण चीज है। उन्होंने एक वाक्य पढ़ा जज के सामने। सामान्यतः जज के सामने जो अपराधी के रूप में खड़ा किया जाता है, जिसे जिसमें यहाँ पे गांधी थे अपराधी, तो वो उस क्या कहता है? नहीं मैंने अपराध नहीं किया, नहीं मैंने गलत नहीं किया, नहीं जो आरोप आप मुझ पे लगा रहे हो गलत है, ये जो घटनाक्रम, ये जो कहानी आप बता रहे हैं वकील महोदय गलत है। अपराधी यही तो कहता है ना बचने के लिए, अपने बचाव में वो पहली बात तो ये कहता है कि मैं अपराधी हुई नहीं, मैंने गलत किया नहीं। लेकिन यहां गांधी, उन्होंने कहा कि हाँ मैं गलत हूं। गांधी ने इस देरी का विरोध ही नहीं किया, बल्कि उन्होंने एक वक्तव्य भी पढ़ा जिसमें उन्होंने अपना अपराध स्वीकार किया। अपराध स्वीकार किया मतलब माना मैं अपराधी हूं। और न्यायालय को क्या कहा, किस बात का अपराधी हूं? सुनिए। He was involved, he told the court. उन्होंने कहा हाँ मैं इस घटना में मेरा संबंध है। He was involved, he told the court in a conflict of duties. Conflict मतलब क्या होता है? कॉन्फ्लिक्ट मतलब टकराहट, कर्तव्यों की टकराहट में मैं उलझ गया था। मेरे सामने कर्तव्यों की टकराहट की समस्या थी। इसके क्या मायने हुए? It's a beautiful Phrase written in inverted comma as said by Gandhi to Louis Fischer. Louis Fischer ने पूछा होगा गांधी से कि आपने फिर वहाँ ऐसा क्यों किया, और जज ने भी पूछा होगा, पर इससे पहले कुछ होता, गांधी ने खुद कहा मैंने अपराध किया है महोदय, और मैंने अपराध इसलिए किया है क्योंकि यहाँ पर मेरे लिए कर्तव्यों की टकराहट की समस्या थी। कौन से कर्तव्य की बात कर रहे थे? Number one, on the one hand not to set a bad example as a law breaker. एक और मेरा कर्तव्य था, कर्तव्य था कि मैं कानून तोड़ने का एक गलत उदाहरण पेश ना करूँ। Not to set a bad example, एक बुरा उदाहरण किस चीज का? एज ए लॉ ब्रेकर, कानून तोड़ने वाले के रूप में एक बुरा उदाहरण मैं पेश नहीं करना चाहता था। तो एक तो कर्तव्य मेरा था कि कानून तोड़ने का काम ना करूँ क्योंकि इससे गलत उदाहरण आएगा, और दूसरा और मेरे सामने समस्या थी मानवीय एवं राष्ट्रीय सेवा, ह्यूमैनिटेरियन एंड नेशनल सर्विस। ये दो कर्तव्यों की समस्या थी, मैं इसको पकड़ूं या इसको पकड़ूं, इस कर्तव्य का परिपालन करूँ या इस कर्तव्य का परिपालन करूँ। ये वो जज को कह रहे हैं, मैं अपराधी हूँ जज महोदय, मेरे सामने समस्या यही थी, कर्तव्यों की समस्या, दोनों मेरे कर्तव्य हैं, पर जैसी स्थिति थी दुर्भाग्य से मैंने दोनों कर्तव्यों का पालन एक साथ नहीं कर सकता था। दोनों में से किसको प्राथमिकता दूँ, यह समस्या थी। और पहली समस्या, पहला कर्तव्य क्या था? कानून न तोड़ने का समस्या, क्योंकि इससे गलत उदाहरण पेश होगा। और दूसरी समस्या मानवीय और राष्ट्रीय सेवा, for which he had come, जिसके लिए मैं यहाँ आया हूँ। मैं असली में तो यहाँ मानवीय सेवा के लिए आया हूँ, क्योंकि किसानों के साथ बड़े अमानवीय काम हो रहे हैं। राष्ट्रीय सेवा के लिए आया हूँ क्योंकि मेरे देश के किसानों के साथ जो गुजर रहा है उसके खिलाफ खड़े होना एक राष्ट्रीय सेवा है। तो मैं इस जिस काम से आया हूँ उस काम, उस उद्देश्य, उस कर्तव्य और कानून तोड़ने के कर्तव्य, कानून न तोड़ने के कर्तव्य के बीच की समस्या से उलझ गया हूँ। He disregarded the order to leave. उन्होंने कहा मैंने जिला छोड़ने का आदेश जो है उसे मैंने डिसरिगार्ड किया, मैंने उसे नहीं माना, उसकी अवहेलना की। He disregarded the order to leave not for want of respect for lawful authority. For want of, want माने क्या होता है? चाहना। I want money, I want fame, तो वांट माने चाहना। लेकिन फॉर वांट ऑफ का दूसरा अर्थ, ये एक फ्रेज है, फॉर वांट ऑफ मतलब की कमी के कारण। फॉर वांट ऑफ मतलब की कमी के कारण।
He disregarded the order to leave. मैंने छोड़ने की, गांधी ने छोड़ने के आदेश को की अवहेलना की, इसलिए नहीं, not for want of respect, इसलिए नहीं कि वो वो इज्जत कम होने के कारण। किस चीज की इज्जत? लॉ की, लॉफुल अथॉरिटी की बेइज्जती करने या लॉफुल अथॉरिटी की कम इज्जत हो, ऐसा मेरा इरादा नहीं था। उनको मैंने कम नहीं आंका। Not for want of respect, for want of मतलब की कमी के कारण। तो यहाँ पर क्या होगा? लॉफुल अथॉरिटी की इज्जत की कोई कमी के कारण मैं जिला छोड़ने की जो जिल आदेश था उसकी जो अवहेलना की, ऐसा ना सोचें। मैंने जो आदेश की अवहेलना की उसके पीछे कुछ और कारण है। But in the obedience to higher law for our being. इसका मतलब क्या हुआ? इन ओबीडियंस, ओबीडियंस मतलब क्या होता है? ओबीडियंस का अर्थ होता है कि आज्ञाकारी होना। I am obedient servant of my parents, मैं अपने पालक का आज्ञाकारी पुत्र हूँ। Obedient son of my parent, obedient servant of the government, मैं सरकार का एक आज्ञाकारी कर्मचारी हूँ। Obedient, so obedience, but in obedience to higher law of our being. इसका अर्थ क्या हुआ? इसका अर्थ यह हुआ कि मैं कानून सम्मत शासन के प्रति सम्मान के अभाव के कारण नहीं, मैंने जो आदेश जाने की आदेश की यहाँ से निकल जाने के आदेश की जो अवहेलना की है, वो कानून सम्मत लॉफुल अथॉरिटी शासन के प्रति सम्मान में कोई कमी हो, इसलिए मैंने आदेश की अवहेलना नहीं की। सम्मान मैं पूरा करता हूं शासन का, कानूनी रूप से काम करने वालों का। So the advocates felt our going will be bad because we are from adjoining district, we are from nearby places and we say that we are serving these peasants. और हम कहते हैं कि हम किसानों की सेवा कर रहे हैं, तो हम घर कैसे जाएँ? It would be shameful desertion. ये एक शर्मनाक डेजर्ट करना मतलब छोड़ देना, त्याग कर देना। किनको त्याग देना? किसानों को। दूसरे शब्दों में ये शर्मनाक घटना होगी, शर्मनाक धोखा होगा। अर्थात गांधी के सवाल पूछने पर कि मेरे जेल जाने पर आप क्या करेंगे, और जब उन्होंने कहा हम घर चले जाएँगे, तो गांधी ने कहा भाई फिर किसानों का क्या होगा। इस पर जब बहुत विचार विमर्श हुआ तो इनका दिमाग जागा और वकीलों को लगा कि नहीं भाई, जब गांधी जैसा आदमी जेल जाने को तैयार है इन अजनबी लोगों के लिए, अनजानों के लिए, तो हम लोग तो इन किसानों के साथ रहते हैं, उनकी सेवा करते हैं, तो हमारा जाना, इन किसानों को छोड़ देना, इन किसानों को परित्याग हटा देना और घर घर चले जाना एक बहुत बड़ा शर्मनाक धोखा होगा। This is what Rajendra Prasad writes in his Upshots as told by Louis Fischer. They accordingly went back to Gandhi. Accordingly means tadanussar. Tadanussar, they went back to Gandhi and told him they were ready to follow him into jail. Now see how the advocate changed their stand, how the minds of advocate changed, got changed. They told Gandhi, we are willing to go with you to jail for this purpose, to follow him into jail. We will not go back home. The battle of Champaran is won. Gandhi ने कहा चंपारण का युद्ध हम जीत गए, चंपारण की लड़ाई अब जीती जा चुकी है। The battle, battle माने छोटी लड़ाई, वॉर मतलब बहुत बड़ी लड़ाई जो जिसमें युद्ध होता है, वास्तव में खून खराबा बहुत होता है। तो the battle ये तो छोटी लड़ाई है, लेकिन लड़ाई तो है, अब हम जीत गए। जैसे ही वकीलों ने कहा कि हम आपके साथ जेल जाने को तैयार हैं, हम घर नहीं जाएँगे, this was another turning point. ये एक दूसरा बहुत बड़ा मोड़ था। गांधी एक्सक्लेम्ड, टू एक्सक्लेम मतलब बहुत खुशी से कुछ कहना, भाव विभोर होके कहना। गांधी ने भाव विभोर होकर कहा अब हमने लड़ाई जीत ली, अर्थात वकील्स have also come on my side, farmers are already on my side, that means my stand is correct. Then he took a piece of paper and divided groups into pairs and put down the order in which each pair was to court arrest. To court arrest मतलब कोर्ट का अर्थ यहाँ पे न्यायालय नहीं है। टू कोर्ट अरेस्ट मतलब गिरफ्तार होना, गिरफ्तार होना। ही कोर्टेड अरेस्ट मतलब उसने फिर गिरफ्तारी दी। जब उन्होंने कहा वकीलों ने हम आपके साथ जेल जाने के लिए तैयार हैं, तो गांधी ने कागज लिया, कागजों कागज में पेयर में वकीलों के नाम लिखे और उस क्रम में लिखे जिस क्रम में वो लोग जेल जाएँगे यदि जरूरत पड़ी तो। Divided the group of advocates into pairs, pair माने जोड़ी, and put down their order. Order मतलब आदेश नहीं, ऑर्डर माने क्रम, उनका क्रम लिखा, in which each pair was to court arrest. उन्होंने बकायदा लिख दिया कि कौन किस क्रम में जेल जाएगा यदि ऐसी नौबत आई तो। Several days later Gandhi received a written communication from magistrate. Several days, बहुत दिनों बाद, कई दिनों बाद गांधी को मैजिस्ट्रेट से एक लिखित संदेश मिलता है। कम्युनिकेशन मतलब संदेश, लिखित संदेश मिलता है मैजिस्ट्रेट से, वही जिसने कहा था कि कई दिनों, कई दिन बाद मैं इस पे निर्णय दूँगा। उनको बताया गया that the lieutenant governor of the province had ordered the case to be dropped. उस कम्युनिकेशन में क्या लिखा था उस संदेश में कि जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है, गवर्नर जनरल नहीं, <clears throat> लेफ्टिनेंट गवर्नर उपराज्यपाल, उन्होंने आदेश दिया है कि गांधी के मामले, गांधी के विरुद्ध जो मामले हैं उसे निरस्त कर दिया गया, उसे निरस्त कर दिया जाए। Case to be dropped, drop मतलब गिराना, केस गिरा दिया जाए, अर्थात केस को रद्द माना जाए, निरस्त कर दिया जाए, के, केस ही नहीं बनता। कितनी बड़ी बात। Civil disobedience had triumphed. Civil मतलब सविनय। In a civil manner we I pleaded to my principal. इसी से बना है सिविलाइज्ड, सभ्य। तो सिविल मतलब सविनय, डिसोबीडियंस मतलब मैंने आपको बताया अवज्ञा, अवहेलना, विरोध, विनम्रता से विरोध करने का ये जो आंदोलन था वह विजयी हुआ। ट्रायम्फ माने विजय होना, ट्रायम्फ माने विजय होना। आधुनिक भारत में पहली बार सविनय अवज्ञा की विजय हुई। सविनय अवज्ञा। Lieutenant Governor of the province ordered the case to be dropped. Civil disobedience had triumphed. See the pronunciation, triumphed. T R I U M P H E D. सविनय अवज्ञा की विजय हुई। The first time in modern India. आधुनिक भारत में इस प्रकार पहली बार विनयपूर्वक आदेशों की अवहेलना की विजय हुई। अब घटनाक्रम दूसरा मोड़ लेता है। देखिए कैसे घटना एक के बाद एक चल रही है। Now Gandhi and the lawyers now proceeded to conduct a far flung enquiry. Far flung मतलब दूर दराज क्षेत्रों में व्यापक रूप से एक इंक्वायरी कराई। इंक्वायरी मतलब जाँच। दूर दराज इलाकों में बड़े व्यापक स्तर पर गांधी और वकीलों ने मिलकर, टू प्रोसीड मतलब आगे बढ़ना, योजना बनाना। Let us proceed with our decision, चलो अब अपने निर्णय के अनुसार अपन आगे बढ़ें।
तो गांधी और वकीलों ने एक व्यापक जाँच की योजना बनाई। किस बात की जाँच? Into the grievances of the farmers. Grievances मतलब उनकी शिकायतें, उनकी समस्याएँ। किसानों की समस्याओं और शिकायतों को लेकर एक व्यापक स्तर पर जाँच करेंगे हम, ऐसी उन्होंने योजना बनाई। Depositions by about 10,000 farmers were written down. Deposition मतलब बयान लिया जाना, बयान, डिपोजिशन। दस हजार से ज्यादा किसानों के बयान दर्ज किए गए। काश्तकारों के जो बयान दर्ज किए गए उनके साथ अन्य प्रमाण भी रखे गए, टिप्पणियाँ तैयार की गई। 10,000 farmers, they were written down, depositions and notes made on other evidences. Evidence माने प्रमाण, अन्य प्रमाणों पर नोट्स बनाए गए। अर्थात प्रमाणों के साथ अपनी जाँच को ये पूरी करना चाहते थे। मैनी डॉक्यूमेंट्स वर कलेक्टेड, बहुत सारे दस्तावेज इकट्ठे किए गए, जुटाए गए। The whole area throbbed with the activity of, वो जो पूरा एरिया था वह इन जांचकर्ताओं की गतिविधि और जमींदारों का विरोध, जितना ही जांचकर्ता जाँच कर रहे थे, किसानों से बयान ले रहे थे, उतना ही जमींदार गरमाते थे, गर्म हो रहे थे और जोरदार विरोध कर रहे थे। पर उसकी कोई चिंता गांधी और वकीलों को नहीं थी, क्योंकि किसानों की संख्या बहुत बड़ी, जमींदारों की संख्या कम होती है। दस्तावेज जुटाए गए। The whole area throbbed. To throb मतलब स्फूर्ति होना, थ्रॉबिंग विथ एनर्जी, पूरी एनर्जी तुम में दिखाई दे रही है, परिलक्षित हो रही है। So the whole area throbbed with activities of investigators. Investigator मतलब ये जांच करता, जो लोग किसानों से इंटरव्यू सवाल जवाब करके बयान लिखते थे, रिकॉर्ड इकट्ठे कर रहे थे, कागजात इकट्ठे कर रहे थे। और कागज रिकॉर्ड किसके खिलाफ थे? जमींदारों के खिलाफ थे। उनकी, उनकी जो, आ, उनके द्वारा जो अत्याचार किए गए थे कर के मामले में, टैक्स के मामले में, मनी कलेक्शन के मामले में, ब्याज के मामले में, ये सब का रिकॉर्ड दर्ज कर रहे थे। तो उतना ही जमींदार लोग विरोध कर रहे थे। So they were protesting vehemently, vehemently मतलब उग्र रूप से, वेहीमेंटली ही प्रोटेस्टेड, बड़े उग्र रूप से उसने विरोध किया। He denied it vehemently. I told him you have stolen, but he denied it very vehemently. मैंने उससे कहा तुमने चोरी की है, तो उसने बहुत उग्र रूप से, बहुत जोरों से उसको, उसको नकारा। टू डिनाई करना मतलब नकारना। तो इस प्रकार वो जो पूरा क्षेत्र है, अब वहाँ पर दो गुट बड़े तेज, जमींदारों का, उनकी आवाज़, उनका विरोध, नाराजगी इन्वेस्टिगेटर्स के खिलाफ, और उसका खामियाजा इन किसानों को भुगतना पड़ रहा था। दूसरी ओर किसान लोग बयान देने में लगे हुए थे। तो पूरा माहौल एक अलग ढंग का हो गया था उस चंपारण जिले का, उस आ, मोतिहारी क्षेत्र का। Now we come to the next stage. ये घटना चल रही थी, ये घटनाक्रम हो रहा था। Now what does Louis Fischer write? Louis Fischer says in June Gandhi was summoned to Sir Edward Gait, the Lieutenant Governor. To summon मैंने बुलाना, कोर्ट है समन्ड मैंने बताया, सरकारी न्यायालय का आदेश जो होता है वो समन कहलाता है। यहाँ भी सरकारी आदेश ही था, so it is called summons. Gandhi was summoned to Sir Edward Gait. जो लेफ्टिनेंट गवर्नर थे उनका आदेश आया कि हमसे मिलो। Before he went to leading associates, before he went, he met leading associates and again laid detailed plan for civil disobedience if he should not return. इससे पहले कि वो वहाँ जाते, बिफोर ही वेंट, इससे पहले कि वो जाते, गांधी जी ने लीडिंग एसोसिएट, अपने आ, मुख्य सहयोगियों से मुलाकात की, जिनमें वकील भी थे, जिसमें शायद कुछ किसान भी थे, उन लोगों से मुलाकात। एसोसिएट मतलब सहयोगी, उसी से बना एसोसिएशन, जिसमें सब सहयोगी लोग रहते हैं। सो ही मेट लीडिंग मतलब नामी, leading player, leading cricketer, leading batsman, तो इसका मतलब नामी। And again laid details plan, और उन्होंने फिर से एक डिटेल प्लान बनाया, जैसे उन्होंने वकीलों के लिए बनाया था जोड़ी जोड़ी में कि यदि मैं जेल गया तो आप लोग इस क्रम में जेल आओगे, पकड़ाए तो, पकड़े गए तो, गिरफ्तार किए गए तो। इस बार गांधी ने फिर लेफ्टिनेंट गवर्नर से मिलने के पहले सविनय अवज्ञा की तरह ही एक फिर योजना बनाई। Plan for civil disobedience if he should not return यदि वापस मैं नहीं आया लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास से तो आप लोग सविनय अवज्ञा ऐसे करोगे, ऐसा उन्होंने प्लान अपने महत्वपूर्ण सहयोगियों के साथ मिलकर बना लिया। लेकिन प्लान में क्या था? सविनय अवज्ञा। Gandhi had four protracted interviews Gandhi के चार बड़े लंबे दौर चले वार्ता के। प्रोट्रैक्टेड मतलब लंबे। प्रोट्रैक्टेड सिस्टम लंबा चलने वाला। तो किनके साथ दौर चले? ये लेफ्टिनेंट गवर्नर मिस्टर गेट के साथ। Who as a result appointed an official commission of inquiry और इन चार दौर का परिणाम क्या हुआ? एज ए रिज़ल्ट मतलब के परिणाम स्वरूप। इस चार लंबे दौर की बातचीत के वार्ता के परिणाम स्वरूप लेफ्टिनेंट गवर्नर ने एक इंक्वायरी कमेटी बैठाई। कमीशन ऑफ़ इंक्वायरी किस लिए? उसका उद्देश्य क्या था? Into the indigo cropper situation indigo नील की खेती करने वालों की जो स्थिति थी, उसको लेकर एक समिति बनाई, उनकी समस्याओं का अध्ययन करने के लिए। कहा गांधी एक योजना बना के गए थे कि यदि मैं गिरफ़्तार हुआ तो ऐसे सविनय अवज्ञा करना और कहाँ दूसरी ओर परिणाम कुछ और दिखा। लंबी वार्ताओं के परिणाम स्वरूप लेफ्टिनेंट गवर्नर राज़ी हो गए एक समिति बनाने के लिए। Who would look into their situation their means share cropper जो INDIGO शेयर क्रॉपर थे, नील की खेती करने वाले जो किसान थे, उनकी स्थिति का अध्ययन करेगी। सिचुएशन माने स्थिति। उनकी माली हालत के बारे में जानकारी लेगी, समस्याओं के बारे में जानकारी लेगी, उसके निराकरण का रास्ता देखेगी, आदि आदि। The commission consisted of landlords to consist of मतलब शामिल होना। कंसिस्ट ऑफ़ मतलब शामिल होना। होना, हिस्सा होना। The trip consist of the picnic consist of ten student two teachers and a principal ये जो पिकनिक है, इसमें दस विद्यार्थी हैं, दो शिक्षक हैं और प्रिंसिपल हैं। तो to consist of my bag consist of these items मेरे बैग में ये ये चीज़ें शामिल हैं। तो यहाँ पर the committee consisted of landlords किसान गवर्नमेंट ऑफिशियल्स एंड गांधी उसमें कुछ जमींदार थे, कुछ सरकारी अधिकारी थे और अकेले गांधी जो शेयर क्रॉपर्स के एकमात्र प्रतिनिधि थे। सोल माने एकमात्र, S O L E sole. Sole माने जूते का सोल भी होता है, जिसे नीचे, जूते के नीचे लगा रहता है। और एक होता है S O U L soul, soul माने आत्मा। तो यहाँ पर सोल मतलब क्या होता है? एकमात्र। एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में किसानों के गांधी भी उस कमेटी में थे। Gandhi remained in Champaran for an initial uninterrupted period of seven months. To remain माने होना, जैसा मैंने पहले बताया। अनइंटरप्टेड माने निर्बाध, बिना किसी ब्रेक के, लगातार। There is an uninterrupted rain in Raipur for the last seven days. गत सात दिनों से निर्बाध गति से बिना रुके लगातार बारिश हो रही है। अनइंटरप्टेड, टू इंटरप्ट मतलब बाधा पहुंचाना। Don't interrupt in my issue, मेरे मामले में बाधा मत पहुंचाओ। तो यहाँ पे uninterrupted period of seven months, बिना किसी ब्रेक के, व्यवधान के, खलल के गांधी सात माह रह गए चंपारण में। And again for several shorter visits, और उसके बाद कई छोटी छोटी यात्राएँ अलग से की उन्होंने। And again for several, several माने मैनी, मैनी शॉर्टर विजिट, एक एक दो दो दिन की यात्राएँ बहुत बार की चंपारण उन्होंने। ये क्यों हुआ होगा? वो जो इंक्वायरी कमेटी बैठी थी उसकी जाँच जो चल रही थी उसमें सहयोग देने के लिए गांधी का नाम था, और गांधी तो किसानों के प्रतिनिधि के रूप में थे तो बहुत महत्वपूर्ण थे वो। सात माह और उसके ऊपर से और बहुत बार चंपारण की उन्होंने यात्रा की। The visit undertaken casually, ये वो यात्रा थी जो चलते फिरते में ले ली गई थी, कैजुअली, हल्के में ली गई थी। Don't be casual, be serious. हल्का फुल्का मत लो, थोड़ा गहरे बनो, बी सीरियस। तो गांधी ने तो चंपारण जाने की बात बड़ी कैजुअली मानी थी। On the entreaty of an unlettered peasant, entreaty मतलब अनुरोध, विनम्र अनुरोध, बहुत जो बहुत आ, बहुत उसके साथ जो अनुरोध करते हैं उसे एंट्रीटी कहते हैं। बहुत तीव्र अनुरोध, वो एंट्रीटी कहलाता है। Entreaty of an unlettered peasant, एक अशिक्षित किसान के बारंबार अनुरोध पर तो गांधी गए थे वहाँ। वो अशिक्षित किसान कौन था, याद है आपको? राजकुमार शुक्ला, जिसका नाम पूर्व में आया है।
In the expectation that it would last a few days. Expectation मतलब उम्मीद, लास्ट मतलब आखिरी नहीं, टू लास्ट मतलब तक रहना। I have money, it will last for another three months. मेरे पास इतना पैसा है कि अगला तीन माह चल जाएगा पापा, don't worry. I have the stock of rice and wheat, it will last for another four month. मेरे पास चावल और गेहूँ का स्टॉक है जो अगले चार माह तक चलेगा, चिंता नहीं करो। टू लास्ट फॉर मतलब इतने दिन चलना, केवल लास्ट मतलब आखिरी, and last for, to last for मतलब चलना इतने दिन, पैदल नहीं चलना, उतने दिन तक के लिए होना। द विजिट अंडरटेकन कैजुअली, बड़ी सहजता से लिया था गांधी ने इस यात्रा को, जब वो अशिक्षित राजकुमार शुक्ला उनके पास आया था, इस उम्मीद में कि it would last for a few days, कि कुछ दिन की बात है। But it occupied almost a year of Gandhi life. लेकिन ऑक्यूपाई होना मतलब व्यस्त रखना, लेकिन उसने गांधी के एक वर्ष ले लिए। गांधी ऑक्यूपेशन मतलब धंधा, ऑक्यूपेंसी मतलब कितनी कैपेसिटी है, धंधा ऑक्यूपेशन, टू ऑक्यूपाई मीन्स जगह लेना। The thought of my parents illness has occupied my mind. मेरे पेरेंट्स की बीमारी ने मेरा दिमाग ले लिया है, मेरे दिमाग में जगह ले ली, अर्थात मैं सोच रहा हूँ उनके बारे में सोच रहा हूँ, उनकी बीमारी के बारे में सोच रहा हूँ। So here it would last a few days Gandhi thought. Gandhi को लगा कि कुछ दिन होगा, ये बार बार बेचारा शुक्ला बोल रहा है और मेरे साथ साथ सब जगह गया है, इस उम्मीद में कि मैं उसको हाँ बोलूँगा, चलो चलता हूँ, कुछ दिन का मामला है, वापस आ जाऊँगा। लेकिन लुई फिशर कहते हैं it occupied almost a year of Gandhi life. वहाँ तो लगभग बारह माह लग गए। द ऑफिशियल इंक्वायरी जो कमीशन बना था, assembled a crushing mountain of evidences against the big planters. Assemble करना मतलब इकट्ठा करना, उसी से बना असेंबली। जो इंक्वायरी कमेटी थी उसने माउंटेन ऑफ एविडेंस इकट्ठा किया। एविडेंस मतलब उदाहरण, माउंटेन उदाहरणों का पहाड़। इस एविडेंस मतलब उदाहरण नहीं, एविडेंस का मतलब होता है आ, क्या बोलेंगे यार, साक्ष्य।
साक्ष्य, एविडेंस का मतलब होता है साक्ष्य। तो उन्होंने बहुत सारे साक्ष्य इकट्ठे कर लिए। किनके खिलाफ? Against the big planters. IndiGo plantation, नील की खेती में जो बड़े बड़े प्लांटर्स इन्वॉल्व थे उनके खिलाफ, उनके अत्याचार के खिलाफ। And when they saw this they agreed in principle to make refund to the peasant. और जब they means what? Planter, IndiGo से संबंधित जो प्लांटर थे, उन्होंने जब देखा कि इतने सारे साक्ष्य इन किसानों ने इस इंक्वायरी कमीशन को उनके खिलाफ दिए हैं, तो घबरा गए। Mountain of evidence. And when they saw this they agreed. वो राजी हो गए। किस बात पे राजी हो गए? उसूलन, इन प्रिंसिपल मतलब उसूलन, सिद्धांत स्वरूप। यहाँ देखिए प्रिंसिपल की स्पेलिंग देख लीजिए और स्कूल के प्रिंसिपल की स्पेलिंग अलग होती है। खुद आप देखें उसकी स्पेलिंग क्या है। और ये प्रिंसिपल की स्पेलिंग है सिद्धांत, इसका मीनिंग है सिद्धांत। तो सिद्धांततः ये INDIGO प्लांटर्स जो थे, जो INDIGO की खेती करवाते थे, वो उसूलन इस बात पे राजी हो गए कि हम किसानों को उनका पैसा वापस कर देंगे। आखिर सारा आरोप पैसों का ही तो था। गलत तरीके से पैसा जो किसानों से लिया जा रहा था, पंद्रह प्रतिशत शेयर, और भी कई गड़बड़ियां थी, हम इन्हें वापस कर, कर देंगे, इस बात पर एक तैयार हो गए। कौन? IndiGo planters. But how much? The whole area throbbed with the activity of, वो जो पूरा एरिया था वह इन जांचकर्ताओं की गतिविधि और जमींदारों का विरोध, जितना ही जांचकर्ता जांच कर रहे थे, किसानों से बयान ले रहे थे, उतना ही जमींदार गरमाते थे, गर्म हो रहे थे और जोरदार विरोध कर रहे थे। पर उसकी कोई चिंता गांधी और वकीलों को नहीं थी, क्योंकि किसानों की संख्या बहुत बड़ी, जमींदारों की संख्या कम होती है। दस्तावेज जुटाए गए। The whole area throbbed. To throb मतलब स्फूर्ति होना, थ्रॉबिंग विथ एनर्जी, पूरी एनर्जी तुम में दिखाई दे रही है, परिलक्षित हो रही है। So the whole area throbbed with एक्टिविटीज ऑफ इन्वेस्टिगेटर्स, इन्वेस्टिगेटर मतलब ये जांच करता, जो लोग किसानों से इंटरव्यू सवाल जवाब करके बयान लिखते थे, रिकॉर्ड इकट्ठे कर रहे थे, कागजात इकट्ठे कर रहे थे, और कागज रिकॉर्ड किसके खिलाफ थे? जमींदारों के खिलाफ थे। उनकी, उनकी जो, आ, उनके द्वारा जो अत्याचार किए गए थे कर के मामले में, टैक्स के मामले में, मनी कलेक्शन के मामले में, ब्याज के मामले में, ये सब का रिकॉर्ड दर्ज कर रहे थे। तो उतना ही जमींदार लोग विरोध कर रहे थे। So they were protesting vehemently, vehemently मतलब उग्र रूप से, वेहीमेंटली ही प्रोटेस्टेड, बड़े उग्र रूप से उसने विरोध किया। He denied it vehemently. I told him you have stolen, but he denied it very vehemently. मैंने उससे कहा तुमने चोरी की है, तो उसने बहुत उग्र रूप से, बहुत जोरों से उसको, उसको नकारा। टू डिनाई करना मतलब नकारना। तो इस प्रकार वो जो पूरा क्षेत्र है, अब वहाँ पर दो गुट बड़े तेज, जमींदारों का, उनकी आवाज़, उनका विरोध, नाराजगी इन्वेस्टिगेटर्स के खिलाफ, और उसका खामियाजा इन किसानों को भुगतना पड़ रहा था। दूसरी ओर किसान लोग बयान देने में लगे हुए थे। तो पूरा माहौल एक अलग ढंग का हो गया था उस चंपारण जिले का, उस, आ, मोतिहारी क्षेत्र का। Now we come to the next stage. ये घटना चल रही थी, ये घटनाक्रम हो रहा था। Now what does Louis Fischer write? Louis Fischer says in June Gandhi was summoned to Sir Edward Gait, the Lieutenant Governor. To summon मैंने बुलाना, कोर्ट है समन्ड मैंने बताया, सरकारी न्यायालय का आदेश जो होता है वो समन कहलाता है। यहाँ भी सरकारी आदेश ही था, so it is called summons. Gandhi was summoned to Sir Edward Gait. जो लेफ्टिनेंट गवर्नर थे उनका आदेश आया कि हमसे मिलो। Before he went to leading associates, before he went, he met leading associates and again laid detailed plan for civil disobedience if he should not return. इससे पहले कि वो वहाँ जाते, बिफोर ही वेंट, इससे पहले कि वो जाते, गांधी जी ने लीडिंग एसोसिएट, अपने, आ, मुख्य सहयोगियों से मुलाकात की, जिनमें वकील भी थे, जिसमें शायद कुछ किसान भी थे, उन लोगों से मुलाकात। एसोसिएट मतलब सहयोगी।
उसी से बना एसोसिएशन, जिसमें सब सहयोगी लोग रहते हैं। सो ही मेट लीडिंग मतलब नामी, leading player, leading cricketer, leading batsman, तो इसका मतलब नामी। And again laid detail plan, और उन्होंने फिर से एक डिटेल प्लान बनाया, जैसे उन्होंने वकीलों के लिए बनाया था जोड़ी जोड़ी में कि यदि मैं जेल गया तो आप लोग इस क्रम में जेल आओगे, पकड़ाए तो, पकड़े गए तो, गिरफ्तार किए गए तो। इस बार गांधी ने फिर लेफ्टिनेंट गवर्नर से मिलने के पहले सविनय अवज्ञा की तरह ही एक फिर योजना बनाई, plan for civil disobedience if he should not return. यदि वापस मैं नहीं आया लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास से तो आप लोग सविनय अवज्ञा ऐसे करोगे, ऐसा उन्होंने प्लान अपने महत्वपूर्ण सहयोगियों के साथ मिलकर बना लिया।